नमस्कार and welcome you all to study IQ. मैं हूं prashant dhawan. नाउ जैसे जैसे हम साल 2025 की तरफ बढ़ रहे हैं, डेफिनेटली एशिया में कुछ बड़ा होने वाला है। रिसेंटली China ने एक बड़ा स्टेप उठाया और अपने नागरिकों को यह कह दिया यूएस मत जाओ। Now directly ये जो फ्लाइट्स हैं बैन तो नहीं कर रहे, मगर अपने नागरिकों को China की सरकार ने कैटेगोरिकली ये कह दिया है कि अगर आप usa जाएंगे तो बिना वजह की पोटेंशियल इंटेरोगेशन होगी, हरासमेंट आपको फेस करनी पड़ेगी। तो अगर आपको अनवारंटेड इंटेरोगेशन और हरासमेंट से बचना है तो usa आप अवॉइड करिए। मेजर स्टेटमेंट है और इसका एक बड़ा इंपैक्ट, बहुत ज़रा बड़ा इंपैक्ट इंडिया पे भी आने वाला है। ये भी वैसे मैं आपको बताऊंगा, मगर मैं ऑनलाइन देख रहा था कई अमेरिकन्स इस एडवाइजरी को लेकर यही समझ बैठे हैं कि अब तो China बस तैयार है, अब तो China बस कुछ बड़ा काम कर देगा, या तो ये ताइवान को अटैक करने वाले हैं या फिर China कुछ यूएस को लेकर बड़ी कार्रवाई करेगा, क्योंकि अमेरिकन सीधा सीधा देख रहे हैं 2023 को। जी हाँ, साल 2023 में क्या हुआ था कि usa ने एक ट्रैवल एडवाइजरी जारी करी थी अपने नागरिकों के लिए और ये कहा था कि China मत जाइए। यहाँ पे आप देख पाओगे US warn citizens against China travel amid risk of wrongful detention. USA ने ओपनली ये कहा था कि आप मेनलैंड China, यहाँ पे तिब्बत की, हांगकांग की बात नहीं हो रही, जो मेनलैंड China है, बीजिंग, शंघाई, वुहान, इन सब शहरों में आप बिल्कुल भी मत जाइए। usa की गवर्नमेंट ने यह कहा था कि अगर अमेरिकन यहाँ पे जाते हैं तो बिना वजह China की सरकार, China की पुलिस अथॉरिटीज आपको धर सकती है आपका अमेरिकन पासपोर्ट देखकर। नाउ अमेरिकन उस वक्त मान के चल रहे थे, ये न्यूज़ बाय the way जुलाई 2023 की है, कि जुलाई अगस्त के आसपास भी China भी इसी टाइप की एडवाइजरी इशू कर देगा, मगर China ने उस वक्त कुछ खास कार्रवाई करी नहीं। अब हम देख रहे हैं ऑलमोस्ट एक साल बाद अचानक से China उठता है और China भी ये कह रहा है कि चाइनीज नागरिक यूएस को अवॉइड करे, यहाँ पे हरासमेंट आपको फेस करनी पड़ेगी। नाउ इसका डायरेक्ट इंपैक्ट इंडिया पे क्या होगा ये मैं आपको बता देता हूं पहले। नाउ ये आपके सामने लिस्ट है उन कंट्रीज की जहां से स्टूडेंट्स जाते हैं usa में पढ़ाई करने के लिए। ये जो डेटा है ये 2022-23 का है और आप नोट करोगे China नंबर वन पे है। हालांकि जो मोस्ट रीसेंट डेटा सामने आया है ना, उसमें इंडिया ने ओवरटेक कर लिया है usa को। जी हाँ, इंडिया आज के समय टॉप सोर्स है of international graduate students in US. सबसे ज्यादा अगर किसी कंट्री से स्टूडेंट्स जाते हैं usa में तो वो इंडिया है। Now China already number two पे आ चुका था, मगर China के आज भी ढाई लाख से ऊपर स्टूडेंट्स हैं जो हर साल usa में जाते हैं पढ़ने के लिए। और इससे देखिए अमेरिकन इकोनॉमी को काफी फायदा होता है। ये स्टूडेंट्स अपने साथ बिलियंस ऑफ डॉलर्स लेके आते हैं। ये लोग ऑब्वियस सी बात है, जो यूनिवर्सिटीज़ हैं उनको एडमिशन फीस पे करेंगे, साथ में एक अपार्टमेंट किराए पे लेंगे, खाना खाएंगे usa में, usa की इकोनॉमी में पैसा खर्चेंगे। बट चाइनीज गवर्नमेंट की जो लेटेस्ट वार्निंग आई है ना, मैं सरप्राइज बिल्कुल नहीं होऊंगा अगर ये नंबर धीरे धीरे ढाई लाख से दो लाख, डेढ़ लाख और ऑल टुगेदर पच्चीस तीस हजार में आ जाए आने वाले कुछ सालों में। ये एक साल में तो नहीं होगा, हाँ, मगर यह है कि इसका इंपैक्ट दो तीन साल में बहुत ही बड़े स्केल पे आपको दिखेगा, क्योंकि China में एक बात कॉमन है, लोग अपनी गवर्नमेंट की बात प्रॉपरली सुनते हैं और China के सिटीजन्स को भी पता है कि शी जिनपिंग डेफिनेटली अपने टेन्योर में एक बड़ी मिलिट्री कॉन्फ्लिक्ट तो करेंगे ही, it is bound to happen. और यहाँ पे आप देख पाएंगे China Xi Jinping urges preparation for military conflicts at sea. किसी कंट्री का प्रेसिडेंट जब ओपनली ये कह दे कि तैयार हो जाओ, जो कोस्टल एरिया है हमारा, जो सी का पार्ट है हमारा, चाहे साउथ China सी हो या फिर सी ऑफ जापान के आसपास का एरिया हो, वहां पे बिल्कुल मिलिट्री कॉन्फ्लिक्ट हो सकती है। तो इनके लोगों को पता है कि स्टेप बाय स्टेप China उस दिशा में जा रहा है। और जो ये रीसेंट ट्रैवल एडवाइजरी है ये क्लियर इंडिकेशन देती है कि China अब यू टर्न नहीं लेने वाला, ये अपने प्लान्स को लेकर आगे ही बढ़ेंगे। तो अब देखिए India पे क्या इंपैक्ट पड़ेगा इसका। देखिए usa की जो डिपेंडेंस है India पर as a main source of foreign students, ये बढ़ने ही वाली है। ये मैं आपको बता दूं, ये जो सारे वीजाज एक टाइम पर जो चाइनीज स्टूडेंट्स को मिला करते थे, अब ये बाय डिफॉल्ट India के हाथ में आ जाएंगे। इंडियन स्टूडेंट्स, कोई बड़ी बात नहीं है, चार lakh Indian students in the future US जा सकते हैं, क्योंकि देखो ऐसा नहीं है कि ये स्टूडेंट्स बस usa में पढ़ने के लिए जाते हैं, इनका इवेंचुअल प्लान ये होता है कि पहले usa में पढ़ने के लिए जाओ, फिर यहाँ पर रुको, ग्रीन कार्ड हासिल कर लो। तो बिल्कुल जो मास माइग्रेशन India से होती है टू यूएस, ये इन द फ्यूचर बढ़ने ही वाली है, क्योंकि बाकी कंट्रीज आप अगर देखो ना तो नंबर्स के मामले में बहुत पीछे है, इनकी आबादी इतनी नहीं है। साउथ कोरियंस मैक्सिमम कितने जाते हैं, forty four thousand, Canadians twenty eight thousand. जी हाँ, कनेडियंस भी बहुत सारे usa में पढ़ने के लिए जाते हैं। फिर नाइजीरिया, जापान, नंबर्स बहुत कम है, बीस हज़ार से भी कम स्टूडेंट्स। आप जापानीज स्टूडेंट्स आप ढूंढने के लिए जाओगे अमेरिकन यूनिवर्सिटीज़ में, आपको शायद ही मिलेगा। इंडियन स्टूडेंट्स हर जगह आपको मिल जाएंगे। तो ये जो नंबर्स हैं डेफिनेटली बढ़ने ही वाले हैं और कहीं ना कहीं इससे India US रिलेशंस और भी ज़्यादा स्ट्रांग होंगे, क्योंकि बाय डिफॉल्ट अमेरिका की डिपेंडेंसी India पर बढ़ जाएगी। और जो ये डीकपलिंग हो रही है usa और China की, हर तरफ से आप कह लीजिए दोनों कंट्रीज अलग हो रही है, ये ना सिर्फ पीपल टू पीपल कॉन्टैक्ट में है, ट्रेड में भी आपको सेम इशू दिखेगा। हमने रिसेंटली ये देखा कि इसी साल आप ये देखोगे कि China अपना जो टॉप स्पॉट है as the number one exporter to US, ये खो देगा टू मैक्सिको। नाउ यहाँ पे मुझे ऐड करना पड़ेगा, China ऑलरेडी usa का टॉप ट्रेड पार्टनर का जो स्टेटस है ये खो चुका है, अब टॉप एक्सपोर्टर का जो स्टेटस है ये भी खो देगा। और कोई बड़ी बात नहीं है, जिस ट्रैजेक्टरी से इंडिया यूएस रिलेशंस आगे बढ़ रहे हैं और यूएस चाइना रिलेशंस आगे बढ़ रहे हैं, कोई बड़ी बात नहीं है कि इंडिया और यूएस के relations in the future trade के मामले में यूएस चाइना के रिलेशन से आगे निकल जाएं। हालांकि इसमें चार पांच साल लग सकते हैं, but I can very much see it happening. Now question यहाँ पर यह आता है कि क्या इंडिया को भी इस टाइप की एक एडवाइजरी चाइना के लिए इशू करनी चाहिए, क्योंकि कई इंडियंस हैं, ट्रैवलर्स हैं, कई व्लॉगर्स हैं, कई स्टूडेंट्स हैं इंडिया से जो आज भी चाइना जाना चाहते हैं, अपॉर्चुनिटीज़ के लिए उनको लगता है कि वहाँ पर अपॉर्चुनिटी ज़्यादा है। तो यहाँ पे मैं आपसे पूछना चाहूँगा कि आपके हिसाब से इंडिया को भी इस टाइप की एक एडवाइजरी चाइना के लिए इशू करनी चाहिए, या फिर आप मानते हैं कि नहीं, अब ये इशू चाइना और यूएस के बीच में ही है, हमें इसमें कुछ एक्शन लेने की आवश्यकता नहीं है। लिखिएगा इसके बारे में कमेंट सेक्शन में, मैं जानना चाहूँगा आपका ओपिनियन। और फाइनली यहाँ पर मैं ये भी ऐड कर दूं कि studyiq के जो कोर्सेज के प्राइसेस हैं ये अगले फाइनेंशियल ईयर से, मतलब कि एक अप्रैल 2024 से बढ़ने वाले हैं। तो अगर आप अभी कम प्राइसेस में परचेज करना चाहते हैं ये कोर्स, तो now is a good time. Comment section में जाइए, यहाँ पे आपको ये लिंक मिल जाएगा, यहाँ पे आप परचेज कर सकते हैं studyiq का P to I UPSC course. Prelim से लेकर इंटरव्यू तक ये कोर्स आपका साथ देगा। सिंपली यहाँ पे आपको क्लिक करना है बाय now पर, और यहाँ पे आप कोड यूज कर सकते हैं पी जी टेन और सीधा प्राइसेस गिरना स्टार्ट हो जाएंगे। छह हजार रुपए का डायरेक्ट डिस्काउंट आपको मिलता है, the maximum discount you will get from P G ten. So use the code P G ten and save money. By the way, ये प्राइसेस एक अप्रैल से बढ़ने वाले हैं, तो तीस महीने की वैलिडिटी का जो ये कोर्स है ये आप कर सकते हैं purchase at the right time. और इसी नोट के साथ ये है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as I always say, may the gods watch over you.